अपना सजा जो है उन्होंने काटा है, जो लीगल तरीका है, कानूनी तरीका है।
Bihar के पूर्व सांसद और बाहुबली नेता आनंद मोहन की जेल से रिहाई का रास्ता साफ हो गया है। बता दें, Bihar सरकार ने हाल ही में अपने कानून में बदलाव किया है, जिसकी वजह से आनंद मोहन की जेल से रिहाई आसान हो गई है। गौर करने वाली बात यह है कि इस खबर के सामने आते ही Bihar में सियासत उफान पर आ गई है। कहा तो यह भी जा रहा है कि आनंद मोहन की रिहाई के लिए Bihar सरकार ने नियमों में बदलाव किए हैं। हालांकि इन सभी कयासों पर ना तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की ओर से और ना ही डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव की ओर से कोई बयान सामने आया है। फिलहाल आनंद मोहन अपने बेटे चेतन आनंद की शादी की वजह से पेरोल पर बाहर है, लेकिन खबरों की माने तो उन्हें जल्द ही रिहाई मिल सकती है। गोपालगंज की डीएम की हत्या के मामले में सजा काट रहे उनहत्तर साल के आनंद मोहन दो बार सांसद भी रह चुके हैं। उनका जन्म Bihar के सहरसा जिले में हुआ था। आनंद मोहन को उत्तरी Bihar में बाहुबली के रूप में पहचाना जाता है। साल 2007 में आनंद मोहन को Bihar की निचली अदालत ने सजाए मौत सुनाई थी, लेकिन बाद में सुप्रीम कोर्ट ने इसे उम्र कैद में तब्दील कर दिया था। फिलहाल वो सहरसा जेल में बंद है। आनंद मोहन 1990 से राजनीति में सक्रिय हुए। उसी दौरान वो सहरसा से पहली बार विधायक भी चुने गए। आनंद मोहन ने खुद की अपनी एक पार्टी भी बनाई, जिसका नाम Bihar पीपल्स पार्टी रखा गया। हालांकि अब ये पार्टी अस्तित्व में नहीं है। उन्नीस सौ छियानवे में समता पार्टी के टिकट पर वो सांसद भी बने। आनंद मोहन दो बार सांसदी पेश कर चुके हैं। राजनीतिक जीवन के अलावा आनंद मोहन की पप्पू यादव के साथ हिंसक टकराव की घटनाएं भी देश भर में सुर्खियां बनी थी। गौरतलब है कि साल उन्नीस सौ चौरानवे में Bihar पीपल्स पार्टी के नेता और गैंगस्टर छोटन शुक्ला को पुलिस ने मुठभेड़ में मार दिया। उसकी शवयात्रा में हजारों लोग शामिल हुए। इस भीड़ का नेतृत्व आनंद मोहन कर रहे थे। माना जाता है कि इसी भीड़ को नियंत्रित करने के लिए तत्कालीन डीएम जी कृष्णैया पहुंचे थे। इसी दौरान अचानक भीड़ बेकाबू हो गई और डीएम को सरेआम गोली मार दी गई, जिसके बाद आनंद मोहन पर भीड़ को भड़काने का आरोप लगा और दोषी साबित होने के बाद फांसी की सजा सुनाई गई। बताया जाता है कि आनंद मोहन ने ही डीएम जी कृष्णैया को उनकी गाड़ी से निकाला और भीड़ के हवाले कर दिया था। वहीं बहरहाल आनंद मोहन एक बार फिर सुर्खियों में है। ऐसे में उनकी रिहाई से Bihar में कौन सी नई राजनीति होती है, ये देखना दिलचस्प होगा।